पुलिस ने पूरे मामले में आरोपियों को गिरफतार कर लिया है साथी आरोपियों के घरों को जमीन दो कर दिया है बदादे कि शनिवार को नीमच जिले के सिंगोली था नशेत्र की एक घटना सामने आई थी जिसमें जुल्मों सितम की सारी हदे पार कर दी गई एक भील आडिवासी को चोर होने के शक में कुछ लोगों ने बुरी तरह पीटा और पेकप बाहन के पीछे रसी से पैर बांद कर दूर तक घसी तिया जिससे युवक की मौत भी हो गई इस मामले में आरूपियों ने अपनी बरवर्ता का एक वीडियो भी बनाया और वायरल कर दिया वायरल वीडियो ही आरूपियों के गले की फास बन गया वीडियो सामने आते ही पुलिस प्रशाशन में हरकप मच गया इस पूरे मामले में आठ लोगों के खिलाफ हत्या और एक्ट्रोसिटी एक का मामला दज किया गया है युवक पर सितम आरूपियों पर कारवाई शिवराज जिस सरकार ने कहा कि गुंडों की खेर नहीं है अगर इस तरीकी की कोई भी करत करेगा तो उस पर सक्त कारवाई की जाएगी